आज के इस वीडियो में हम यह देखेंगे कि कैसे हम नेम चेंज कर सकते हैं किसी भी एट्रिब्यूट या कॉलम का SQL की आउट्पुट या रिजाल्ट में और इसके लिए हम यूज करेंगे SQL का as clause जिसमें हम आउट्पुट में सिर्फ नेम चेंज करना अलाव कर सकते हैं टेबल में नेम चेंज नहीं होगा कमांड देखते हैं कि क्या syntax होगा जिस तरीके से यह किया जा सकता है suppose आप कोई भी command लिख रहे हैं कुछ attributes डिस्प्ले कराने के लिए तो आप select keyword लिखते हैं उसके बाद आप attribute का नाम लिखते हैं उसके बाद आप as keyword लिखेंगे और नया नाम लिखेंगे जिस नाम को आपको display कराना है तो ये है attribute का original नाम जो की table में stored है और ये नाम है temporary नाम जो की आप सिर्फ output में या result में display कराएंगे ये table में change नहीं होगा उसके बाद जब आपने select statement complete कर लिया फिर आप लिखेंगे from keyword और फिर table का नाम लिखेंगे तो suppose हमारे पास एक employee table है जिसमें से हम employee के numbers या employee IDs को display कराना चाहते है बट इस EMPNO की जगा हम complete employee number display कराना चाहते है जब हम output दिखा रहे हैं user को तो उस case में हम क्या करेंगे अगर सिफ यही column display कराना है तो command कुछ इस तरीके से होगी select m name मतलब इस attribute को select करो from employee table लेकिन इस EMPNO को इस तरीके से display करो employee number तो सारे employee numbers आपको visible होंगे लेकिन output में जो attribute का नाम दिखाई देगा वो यह वाला दिखाई देगा जो आपने as clause के बाद लिखा है तो suppose कई बार आपको ऐसा output चाहिए होता है कि जो table में data present है उसमें कुछ changes उसमें कुछ calculation करके आपको output display कराना है for example अगर आपको employee की names display कराने है और साथ में उनकी annual salary display करानी है जो table में given है वो monthly salary है तो आप कुछ ऐसा perform कर सकते है salary multiplied by 12 लेकिन जब आप ऐसे लिखते हैं तो output भी column का नाम salary multiplied by 12 देता है अगर इस तरीके से output आपको acceptable नहीं है आप चाहते हैं कि इसका कुछ better नाम दिया जाए तो यहाँ पे salary multiplied by 12 के बाद भी आप as keyword यूज करके एक नया नाम specify कर सकते है कुछ इस तरीके से तो सबसे पहले हमने दो column select करे हैं e-name select किया है जिसको हम output में name की तरह display कराएंगे और हमने salary 12 months की display करी है जिसको हम output में annual income के नाम से display कराएंगे और यह दोनों ही attributes employee table के हैं तो अब output में आपको changes दिख रहे होंगे यह वही column है value सारी same है salary multiplied by 12 की ही बट इसका नाम हमने change कर दिया है तो I hope आपको यह concept समझ आ गया होगा कि कैसे हम as clause use किया जाता है कैसे हम use करते हैं कोई भी doubts है तो आप हमसे comment section में पूछ सकते हैं अगर आपको कोई particular topic पढ़ना है SQL क्या किसी भी computer science subject का आपको भी हमें बता सकते हैं अगर वीडियो आपको समझ आया हो तो प्लीज लाइक कीजे इस वीडियो को share कीजे अपने friends के साथ और चैनल को subscribe कीजे बाकी सारे ऐसे tutorials के लिए thank you for watching till we meet in the next video mind your exam